Hello friends, welcome to our YouTube channel Gyan Samanvay. Gyan Samanvay पर आप सभी का स्वागत है और आज मैं लेकर आया हूं reasoning का एक टॉपिक calendar, जिसके अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे calendar repetition के बारे में। आ, अक्सर हमारे आसपास के लोग हमसे पूछा करते हैं कि calendar कब रिपीट होगा, आ, 2022 का calendar कब रिपीट होगा, और हमारे एग्ज़ाम में भी ये क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। तो हम देखते हैं calendar repetition के बारे में। तो उसको जानने से पहले हम जानते हैं लीप ईयर और ऑर्डिनरी ईयर, यानी कि सामान्य वर्ष और लीप वर्ष में क्या डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे लीप ईयर क्या होता है। तो लीप ईयर होता है हमारा, जैसे कोई वर्ष दिया हुआ है दो हज़ार, दो हज़ार बाईस, ठीक है। तो लास्ट के दो अक्षरों को हम चार से भाग देंगे, ठीक है। लास्ट के दो अक्षरों को चार से भाग देने पर यदि शेषफल बचता है, ठीक है, यदि शेषफल बचता है तो वो हमारा ऑर्डिनरी ईयर होगा, यानी सामान्य वर्ष होगा। और यदि अगर शेष नहीं बचता है, जैसे कि 2016, ठीक है, इसको चार से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर शून्य बचेगा, यानी कि शेषफल जो होगा शून्य बचेगा, तो वो हमारा लीप वर्ष होगा, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें थी बातें लीप वर्ष और, और सामान्य वर्ष के बारे में। तो अ, अगला क्वेश्चन है, मतलब पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है कि 2004 का calendar कब रिपीट होगा। अभी मैंने बताया कि ये लीप वर्ष है, यानी देखिए चार दिया हुआ है, यानी चार को चार से डिवाइड करेंगे तो शून्य आएगा, यानी कि ये लीप वर्ष है। तो लीप वर्ष का calendar कब रिपीट होता है? यदि अगर लीप वर्ष दिया है तो calendar हमारा 28 वर्ष बाद रिपीट होगा, ठीक है। लीप वर्ष दिया है तो calendar हमारा 28 वर्ष बाद रिपीट होगा, यानी कि 2004 का calendar, इसमें हम 28 को ऐड कर देंगे तो ये हमारा calendar 2032 में पुनः रिपीट होगा, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। आइए देखते हैं ऑर्डिनरी ईयर यानी कि सामान्य वर्ष के बारे में। तो इसका पहला रूल आपके सामने दिया हुआ है कि सामान्य वर्ष में 11 जोड़ने पर, सामान्य वर्ष में 11 जोड़ने पर हमारा calendar पुनः रिपीट हो जाएगा। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि सामान्य वर्ष ही आना चाहिए। एग्जाम्पल के से समझते हैं हम लोग कि क्या कहना चाहता है ये रूल। देखिए सामान्य वर्ष है ये 2007, ठीक है। रूल में क्या कहा है, 11 जोड़ने पर, ठीक है, हमने 11 जोड़ दिया, 2018 हमारा आ गया, यानी कि 2007 का calendar हमारा 2018 में पुनः रिपीट होगा, ठीक है। 2015 का calendar कब रिपीट होगा, ऐसे ही हमने 11 इसमें ऐड किया, 2026 आ गया, ठीक है, 2026 में रिपीट होगा 2015 का calendar. लेकिन यहाँ पर लिखा है सामान्य वर्ष ही आना चाहिए, यहाँ पर सामान्य वर्ष आ रहा है, देख, देखिए आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए 2005 का calendar कब रिपीट होगा, उसमें हमने 11 जोड़ा तो हम देखते हैं कि 2016 को रिपीट दिखा रहा है, लेकिन देखने वाली बात यह है कि 2016 एक लीप वर्ष है, इसके अंतिम दो अंकों से 4 से भाग देने पर शेषफल शून्य आ रहा है, यानी ये लीप वर्ष है। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, रूल नंबर 2 को फॉलो करते हैं, ठीक है, कि जब सामान्य वर्ष ना आए तो 6 जोड़ देते हैं। बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आराम से आप लोग कर ले जाएंगे, ठीक है। तो यानी कि 2005 में हम लोग सिर्फ और सिर्फ 6 जोड़ देंगे, यानी कि 2011 में वो हमें रिपीट करेगा, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही। अभी आप लोग इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आगे करेंगे तो आप लोग बिल्कुल अच्छे से इसको सीख जाएंगे, ठीक है। बहुत ही छोटा सा टॉपिक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।